जय हिंद, नमस्कार प्यारे बच्चों। सो पॉलिटी लेक्चर सीरीज में आज का हमारा टॉपिक है सिटीजनशिप, नागरिकता। सिटीजन दोस्तों क्या है? अगर मैं आपसे पूछूं कि सिटीजन क्या है, तो एक एग्जांपल से समझते हैं कि जैसे पूरे शरीर में, जिसको हम बोलते हैं कि the smallest unit of life, smallest unit of life is cell, in the same way the smallest unit of a nation is citizen. तो नागरिक देश की सबसे छोटी इकाई है, वैसे ही जैसे शरीर और जीवन की सबसे छोटी इकाई सेल है। So how important are citizen? Because these are the smallest and the fundamental unit of the nation. तो नेशन बिल्डिंग जो है वही स्टार्ट होता है सिटीजन से, और वही हमारे आज के लेक्चर सीरीज का पार्ट है। चलो नागरिकता और उसके सेकंड फिर हम पढ़ेंगे कि नागरिक के कर्तव्य क्या है। तो देखते हैं दोस्तों, अब जब भारत है, भारत पूरा बहुत बड़ा देश है, अब उसमें बहुत सारे लोग रहते हैं। अब ये सारे भारत के नागरिक हैं, क्या सारे ही भारत के नागरिक हैं? और जो भारत के आज नागरिक हैं, क्या सभी वो पहले से ही भारत के नागरिक थे? तो नागरिकता कैसे प्रदान की गई? क्योंकि हमें ये सबको पता है कि भारत तो आजाद हुआ 1947 में, 1947 में, और ज्योग्राफिकली हम ये देख चुके हैं कि भारत कभी भी ऐसा नहीं था जो आज है। ये बहुत बड़ा पार्ट था, it was a bigger part कि मैं पाकिस्तान को भी इंक्लूड कर लूँ, थोड़ा बहुत अफगानिस्तान को भी इंक्लूड कर लूँ, और बांग्लादेश वगैरह को भी थोड़ा बहुत इंक्लूड करता हुआ चलूँ। तो क्या कैसे बने हम, तो यही बात समझते हैं। देखो फर्स्ट थिंग, पहले वो लोग जो भारत, जो आज का भारत हम देखते हैं, जो यहीं के थे और यहीं बसे रहे, जो यहीं के थे और यहीं बसे रहे, वो भारत के नागरिक होंगे 1947 में। ठीक है, जब हमारा संविधान लिखा गया तो ये बात साफ लिखी गई कि जो लोग भारत में रहते हैं, जो आज आप बाउंड्री देख रहे हो, जो इसके अंदर रह रहे हो, वो ऐसे के ऐसे आप भारत के नागरिक होंगे, बशर्ते 1935, बशर्ते 1935 में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसका डोमिसाइल आपके पास है, उसके अंतर्गत डोमिसाइल आपके पास है, and you are living in India, so you became the citizen of India. Second, अब देखो बच्चों, ये भी हमारा ही पार्ट था, ये पाकिस्तान का एरिया भी हमारा ही पार्ट था। फिर ये अफगानिस्तान, ये बांग्लादेश सॉरी, जो जिसको हम ईस्ट पाकिस्तान बोलते थे उस टाइम पे, ये भी हमारा ही पार्ट था। तो जो लोग यहाँ पे हो, जो लोग भारत का पार्टीशन होते टाइम आप यहाँ पे थे, लेकिन आप इस पार्टीशन में बिलीव नहीं करते और आप भारत आना चाहते हो, अगर आप भारत आना चाहते हो, ठीक है, तो you become the citizen of India, तो आपको भी नागरिकता मिलेगी। तो ये था हमारा सेकंड पॉइंट। अगर इस फर्स्ट पॉइंट को मैं कह दूं article number 5, second point says article number 6, कि वो लोग जो पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान के लोग हैं, लेकिन उनको पार्टीशन में विश्वास नहीं है और वो जिस जो भारत बना है अब इस भारत का हिस्सा होना चाहते हैं, वो भारत में आ सकते हैं और उन्हें उनकी नागरिकता मिलेगी।
तीसरे लोग, तीसरे कैसे लोग, कुछ लोग थे कि भाई उस टाइम पे डर का माहौल बहुत था, हिंदू मुस्लिम दंगे हो रहे थे, हर लोग, हर तरफ लोग मारे जा रहे थे, 10 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए। तो अब बशर्ते एक बिल्कुल जायज़ सी बात है कि यहाँ से लोग कुछ भागेंगे भी, सबको डर लगता है, तो यहाँ से कुछ लोग भागकर पाकिस्तान चले गए, क्योंकि उनके जाने पाने जाने माने लोग और उनकी फैमिली जो है आधी पाकिस्तान में है, तो वो अपनी फैमिलीज के पास पहुंच गए। तो हर कोई अपनी अपनी फैमिलीज के पास पहुंचना चाहे। अब वो फैमिलीज के पास चले तो गए, लेकिन उनको क्या लगा कि वो ये वो राष्ट्र नहीं है जहां हम रहना चाहते थे, ये वो राष्ट्र नहीं है जहां हम रहना चाहते। तो इन्होंने क्या किया, ये वापस आ गए अपने भारत में। तो तीसरे किस्म के लोग क्या, कि जो लोग पार्टीशन के समय भारत को छोड़कर चले गए थे, लेकिन अब वो भारत में वापस आना चाहते हैं, तो उनका भी स्वागत है आर्टिकल नंबर 7, और ये भी भारत के सिटीजनशिप लेने के, भारत की नागरिकता लेने के अधिकारी होंगे, बशर्ते कि भारत की सरकार जो है वो एक ऑफिशियल को डिक्लेयर करे कि भाई ये ऑफिसर है, इसके सामने आप अपनी साक्षरता रखो, कि आप अपने पैमाने रखो कि क्यों आपको भारत की नागरिकता दी जाए, और ये ऑफिसर डिसाइड करेगा कि भाई हाँ इनको नागरिकता दे देनी चाहिए। तो आपको समझ में आया, ये मैंने जो डायग्राम है ये इसीलिए आपको दिखाया था ताकि आप समझ सको कि पहले वो लोग जो भारत के ही थे, दूसरे वो लोग जो पाकिस्तान या बांग्लादेश से भारत आए थे, ठीक है, तीसरे वो लोग जो चले गए थे और फिर बाद में वापस आए थे। तो इन तीनों लोगों को भारत की नागरिकता मिली। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे भी थे जो इंग्लैंड से आए हुए थे, या हमारे ही देश के जो लोग जो इंग्लैंड चले गए थे, जो भारत छोड़कर चले गए थे, क्योंकि उनको लग नहीं रहा था कि भारत आज़ाद होगा, तो क्या किया, पैसा है, ब्रिटिश चले गए, यूएसए चले गए, वहां जाके रहने लगे, उद्योग बसा लिए अपने। तो अगर कोई ऐसा इंसान, अगर कोई ऐसा इंसान जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, जो जिसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, कि बाकी वर्ल्ड में चला गया था, ठीक है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में चला गया था, ठीक है, और अब वापस आना चाहता है, तो इसको हम बोलेंगे आर्टिकल नंबर 8, और इसको भी हम नागरिकता देंगे, इसको भी हम नागरिकता देंगे। तो ये मोटा माटी आपकी नागरिकता का कॉन्सेप्ट था कि कैसे कैसे लोग यहाँ आ सकते हैं। चलो देखते हैं अब, at the commencement of constitution, कि जब भारत का नागरिक, भारत का संविधान जब प्रारंभ हुआ तो कौन-कौन से लोग जो हैं वो भारत में, जो भारत में रह सकते थे। अभी मैंने आपको समझाया, अब मैं उसको लिखित तौर पे समझाता हूं ताकि आप एग्जाम में जब क्वेश्चंस पढ़ें तो ये ऐसी डिप्टो लाइन आपको वहां पे मिल जाएगी, ठीक है, तो आपको फिर दिक्कत नहीं होगी। Person who are born in India, person who are born in India and domiciled in India, कि वो लोग जो भारत में ही जन्मे हैं और जिनकी डोमिसाइल भी भारत में ही है, आर्टिकल नंबर 5 से उनको नागरिकता देता है। वे लोग जो भारत में पैदा हुए और भारत में अधिवासित है। दूसरा, भाई जो जैसे मान लो मैं हूँ, अब मेरा जन्म तो पाकिस्तान में हुआ, ठीक है, मेरा जन्म तो क्या हुआ कि पाकिस्तान में हुआ, लेकिन मेरा डोमिसाइल जो है वो इंडिया में है और मैं इंडिया में ही पाँच साल से रह रहा हूँ, ठीक है, अगर मैं इंडिया में ही पाँच साल से रह रहा हूँ तो मैं भी भारत का नागरिक हो सकता हूँ। A person who is not born in India but domiciled in India, domicile Bharat में होना चाहिए और भारत में पाँच साल से रह रहा है। क्योंकि जब पहले था उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमारा संविधान लिखा गया उस टाइम पे तो पूरा बड़ा भारत था ना भाई। मैं लाहौर में पैदा हुआ, अब मुझे क्या पता था कि तुम पार्टीशन कर दोगे, मुझे तो नहीं पता था कि तुम पार्टीशन कर दोगे, लेकिन मेरा डोमिसाइल जो है वो भारत के नाम से 1935 वाला, ठीक है, और मैं पाँच साल से वहीं रह रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि अब जो नया भारत बना है मैं उस भारत में आ जाऊँ, तो मेरे को नागरिकता मिल जाएगी। उसके बाद देखते हैं भाई, a person who are domiciled in India, कि भाई जो डोमिसाइल्ड है इंडिया में बट ना तो उसका जन्म हुआ है भारत में, उसका जन्म नहीं हुआ भारत में, लेकिन उसके माता या पिता, उसके माता या पिता दोनों में से किसी का भी जन्म भारत में हुआ। जैसे फिर से वही एग्जांपल मैं अपने ऊपर ही ले लेता हूँ कि भाई मेरा डोमिसाइल तो आज के कागजों में देखो तो मेरा भारत में ही है, लेकिन मेरा जन्म भारत में नहीं हुआ, मेरा जन्म हुआ था इंग्लैंड में। अब मैं हूँ दादा भाई नेहरू जी का पोता, ठीक है, मैं हूँ दादा भाई नेहरू जी का पोता। अब वो लंदन चले गए थे, उनके बच्चे वहीं रहे और मैं भी वहीं पे हुआ, लेकिन मैंने अपना आके डोमिसाइल इंडिया में बनवा लिया। क्या कि मेरा जो पिता या मेरे माता पिता जो थे या मेरे जो दादा दादी थे वो कहाँ से आए? वो आए थे भारत से और वो भारत के ही नागरिक थे, तो मुझे भी नागरिकता मिल जाएगी क्योंकि मैं भारत में डोमिसाइल्ड हूं और मेरे माता पिता भारत के ही थे। ये बच्चों जो बात थी वो 1947 की बात थी, उन्नीस सौ सैंतालीस में जो बात लिखी गई। फिर चौथा पॉइंट आता है कि वो लोग person who are resident in India but they migrated to Pakistan, कि भाई वो लोग जो भारत के निवासी हैं लेकिन 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान चले गए, क्योंकि उस टाइम पे ये बात मान ली गई थी कि पाकिस्तान बनने वाला है, लेकिन बाद में पुनर्वास परमिट पर लौट आए कि चले गए थे, राह भटक गए थे वो लोग, है तो बोलते ना इन बात को कि भाई पाकिस्तान आप चले तो गए थे इस आश में कि हमारा देश होगा, लेकिन आपको वो पसंद नहीं आया और अब आप लौट आए अपनी मातृभूमि भारत में, ठीक है। तो जो लोग चले गए थे और लेकिन वापस आ गए तो वो भी भारत में, भारत के निवासी होंगे। फिर वो लोग person who were resident of Pakistan, जो पाकिस्तान के निवासी थे, लेकिन 19 जुलाई 1948।
19 जुलाई 1948 से पहले या उस तारीख के बाद भारत चले गए और कम से कम पांच महीने के लिए भारत में रहे, कम से कम पांच महीनों के लिए वो भारत में रहे, तो तो ऐसे में क्या हुआ, उनको भी नागरिकता दी जाएगी। ठीक है, फिर person who are resident outside India, outside India मतलब यहाँ जो इंडिया का कॉन्सेप्ट था वो पाकिस्तान और बांग्लादेश को छोड़ के, क्योंकि हम इनको भी उस टाइम तक भारत ही मान रहे थे। इसका मतलब है कि भाई वो चले गए हैं चीन, वो चले गए हैं यूएसए, वो चले गए हैं मलेशिया, सिंगापुर, यूके, ठीक है, ऐसे कि बिल, बिल्कुल दूर चले गए यहाँ से, लेकिन भारत में माता पिता या दादा दादी दोनों पैदा हुए थे कि इधर but either of the parents और grandparents were born in the India. तो भाई ये हिंदी में थोड़ा गड़बड़ है कि दोनों नहीं, दोनों में से एक, दोनों में से, दोनों में से एक, ठीक है, तो दोनों में से कोई भी अगर एक पैदा हुआ, मतलब दादा दादी या माता पिता, दोनों में से कोई एक जी भारत का था और आप भारत से बाहर के रेजिडेंट हो और आप भारत आना चाहते हो, तो आपको भी नागरिकता मिल जाएगी। ये लिखा है आपके आर्टिकल नंबर एट में। देखो बच्चों, अब आया सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 1955। अब देखो एक बात, क्यों जरूरत पड़ी हमें सिटीजनशिप एक्ट की, क्योंकि अगर आप संविधान पढ़ोगे तो उसमें आर्टिकल्स लिखे हैं कि भाई कौन-कौन जो है वो भारत का नागरिक हो सकता है, लेकिन कहीं भी ये बात नहीं लिखी कि उसको कौन से कागज पत्र दिखाने पड़ेंगे, कौन से डॉक्यूमेंट शो करने पड़ेंगे और उनका नाम कैसे रखा जाएगा, क्या उसकी क्लैरिफिकेशन क्या होगी, कितने साल तक भारत में रहना है, ग्यारह साल तक रहना है, पंद्रह साल तक रहना है, सात साल तक। ये क्लैरिफिकेशन कहीं भी संविधान में नहीं है, संविधान में कहीं भी ये बात नहीं लिखी। तो इस चीज को इलेबोरेटिवली लिखने के लिए हमने लिखा सिटीजनशिप एक्ट 1955। तो कब आया भाई? ऐसे बहुत से प्रावधान है आपके संविधान में जो ऐसे ही लिखे जाते हैं, ऐसे बहुत से प्रावधान है आपके संविधान में जो ऐसे लिखे जाते हैं कि लिख तो दिया जाते हैं संविधान में, लेकिन उनकी जो क्लैरिफिकेशन है वो फिर नया एक्ट बनाकर दी जाती है। ठीक है, वो नया एक्ट बनाकर दी जाती है। जैसे आपका एंटी डिफेक्शन लॉ है, ठीक है, एंटी डिफेक्शन लॉ है, अब उसी में एक आता है पीपल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट, ठीक है, तो एक्ट बनाकर बातें समझाई जाती हैं उसमें। चलो, तो ये एक्ट आया 1955 में। बच्चों आपसे वो पूछेगा कई बार कि कितनी बार अमेंडमेंट हुआ है, क्यों पूछेगा? क्योंकि रिसेंटली 2019 में भी अमेंड हुआ है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट रिसेंटली आया है, ठीक है, तो इसीलिए वो आपसे ये पूछ सकता है, उसका हक बनता है। फिर अब आप देखो 1957 के सत्तावन में हुआ, 57 में फिर से वो चेंज किया गया, फिर दोबारा 60 से 60 में चेंज किया गया, फिर दोबारा 86 में चेंज किया गया। अब देखो इनके पीछे की वजह जान ले। उन्नीस सौ सत्तावन में क्या हुआ था कि जम्मू एंड कश्मीर का भी जम्मू एंड कश्मीर का संविधान लिखा गया था, जम्मू एंड कश्मीर का संविधान बन के तैयार हो चुका था, तो उस टाइम पे इसको अमेंड किया गया। फिर 1960 में इसको अमेंड किया गया, फिर 1986 में किया गया। 1986 में क्या हुआ था? राजीव गांधी, राजीव गांधी एक ऐसा इंसान जो पॉलिटिशियन नहीं था लेकिन पॉलिटिक्स में आया, तो अपने आप को चमकाना चाहता था, तो 1986 में उसने क्या किया, फिर से चेंज किए और उधर साइन हुआ था एक असम अकॉर्ड, उधर साइन क्या हुआ था, एक असम अकॉर्ड साइन हुआ था, ठीक है, तो फिर चेंज किया गया। फिर हुआ 1992 वीपी सिंह की गवर्नमेंट। फिर आ जाओ भाई 2003, सबसे पहली बार बीजेपी की सरकार बनी अच्छे तरीके से, ठीक है, तो उसने अमेंडमेंट किया, करना ही था, ये अपना आपको ज़्यादा भारतीय मानते हैं, ठीक है, तो इन्होंने भी चेंज किया। फिर आया 2005, फिर आया 2005 मनमोहन सिंह जी की सरकार, 2015 2015 दोबारा बीजेपी गवर्नमेंट। तो जब भी गवर्नमेंट चेंज होती है, तो जब भी गवर्नमेंट चेंज होती है मोस्ट ऑफ द टाइम या तो वो सेम प्रधानमंत्री चलता रहे तो चेंज नहीं होता, जब भी प्रधानमंत्री बदलता है तो वो कुछ ना कुछ अपना सिक्का चमकाने के लिए क्या करता है, वो सिटीजनशिप में चेंज कर देता है। क्यों? क्योंकि भारत जैसे बड़े देश में जहाँ पे एक तरफ पाकिस्तान है एक तरफ बांग्लादेश है, कुछ ना कुछ इन्फिल्ट्रेशन होती ही रहती है और इन दोनों भाइयों को, बांग्लादेश और पाकिस्तान को, हम अपना ही हिस्सा मानते रहे हैं पहले से कि अपना ही भाई हैं, अपने ही बच्चे हैं, बस अलग राह पर चले गए। तो इनसे जो लोग भारत में आते हैं, धीरे धीरे करके आते हैं, उनको हम क्या करते हैं, इनको हम नागरिकता प्रदान करने की कोशिश करते हैं। कुछ हमारे जो लोग हैं तमिलियंस जो श्रीलंका में चले गए, तो वो जो इंडिया में आते हैं तो उनको भी दिया जाती है। एक बार बीच में ऐसा हुआ था कि 1,30,000 लोग जो हैं श्रीलंका छोड़कर भारत आए थे, उनको भी नागरिकता दी गई थी। अब उनको जब नागरिकता दी जाएगी तो क्या किया जाएगा, अमेंडमेंट एक्ट किया जाएगा 1955 के सिटीजनशिप एक्ट के अंदर, ठीक है। तो मेरे को लगता है कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी। फिर उसके बाद अब आप भारत की नागरिकता ले कैसे सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत प्यारा सवाल है जो आपसे पूछा जाता है कि भारत की नागरिकता आप ले कैसे सकते हैं। तो ये ली जा सकती है पांच तरीकों से, ये ली जा सकती है पांच तरीकों से। या तो जन्म के आधार पे कि आप हो, जो भी कोई मेरी इस वीडियो को देख रहा है, आप अपने आप से ये सवाल पूछो, आपको भारत की नागरिकता कैसे मिली? आपने कोई फॉर्म भरा? कुछ नहीं, सिर्फ आपका जन्म भारत में हुआ, सिर्फ आपका जन्म भारत में हुआ और आपके माता-पिता का जन्म भी भारत में ही हुआ था, तो आपको भारत की नागरिकता मिल गई। दूसरा, दूसरा डिसेंट द्वारा, दूसरा डिसेंट द्वारा, बहुत लंबे टाइम से आप यहाँ रह रहे हो, ठीक है, आपके माता पिता का जन्म यहीं पे हुआ था, ठीक है, आपके माता पिता का जन्म यहीं पे हुआ था, आप भले ही बाहर कहीं भी रहे हो बट आप भारत में आए और भारत में ही रहना चाहते हो, डिसेंट द्वारा। Then citizenship by registration, by registration जैसे अदनान सामी जी आए, जानते हैं ना अदनान सामी जी बहुत बड़े सिंगर, तो वो आए इंडिया में, उन्होंने इंडिया से कहा कि भाई मैं भारत में रहना चाहता हूँ, रजिस्टर करो मेरे को यहाँ पे। तो गवर्नमेंट ने क्या कहा, ठीक है भाई आप आओ, आप रहो, कोई दिक्कत नहीं हमको, तो सिटीजनशिप बाय रजिस्ट्रेशन। फिर सिटीजनशिप बाय नेचुरलाइजेशन। नेचुरलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि भाई आप प्राकृतिक तौर पे इतने लंबे टाइम से भारत में रह रहे हो कि ये पता करना कि आप कहाँ से हो ये बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन भारत की नागरिकता आपको दी जा सकती है क्योंकि आप बहुत लंबे टाइम से रह रहे हो। जैसे मान लो कि मैं एक अनाथ बच्चा हूँ, ठीक है, मैं एक अनाथ बच्चा हूँ, मेरे आगे पीछे कोई नहीं, कोई डॉक्यूमेंट नहीं, कोई नहीं बता सकता कि मैं कहाँ से आया, लेकिन मैं ये प्रूव कर सकता हूँ कि 2003 में मैं इस फला फला स्कूल में पढ़ता था, ये स्कूल जो है वो भारत में है। फिर 2003 से 2010 तक मैं वहीं पढ़ा, फिर मैंने ग्रेजुएशन जो है वो हिंदू कॉलेज से की, ठीक है, तो वहाँ पढ़ा, फिर मैंने नौकरी भी भारत में की और भारत में यहाँ की, तो मैं इतने लंबे टाइम से भारत में ही रह रहा हूँ, तकरीबन 14-15 साल से, तो और मुझे ये नहीं पता कि मैं कहाँ से आया हूँ, मेरे माता पिता कौन है। तो आप बाय नेचुरलाइजेशन के तौर पे मेरे को भारत की नागरिकता दो, और वो देनी पड़ेगी क्योंकि इस इंसान ने बहुत लंबा समय जो है वो भारत में बिताया। फिर आता है citizenship by incorporation of territory. अब आप कहते हो जम्मू कश्मीर हमारा अभिन्न अंग है, मैं भी मानता हूं, तो जम्मू कश्मीर के लोग भी हमारे ही भाई बंधु हुए, लेकिन अब आपको ये पता होगा, देखो हल्का सा डायग्राम बना के हल्का सा समझाता हूँ, अच्छी डायग्राम नहीं बनेगा लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं, ठीक है, ये कुछ ऐसा सा। अब ये जम्मू कश्मीर है पूरा, लेकिन क्या पूरा कश्मीर हम एडमिनिस्टर करते हैं? है हमारा पूरा हिस्सा? क्या सारे ही लोगों को हमने नागरिकता दी है? क्या सारे ही लोगों के पास कागज पत्री है? नहीं भाई। तो जो लोग इतने हिस्से में हैं, अंदर वाले हिस्से में, ये तो हमारे हैं, हैं तो ये भी हमारे, लेकिन ये कागजों के तौर पे हमारे हैं, इनके पास कागज भी है, लेकिन इन लोगों के पास कागज नहीं है, इन लोगों के पास हमारे भारत के कागज नहीं है, भारत का पासपोर्ट नहीं है, भारत का आधार कार्ड नहीं है, कुछ नहीं है, भारत की नागरिकता नहीं है इन लोगों के पास। तो क्या करें, क्या करें? तो जब भी, जब भी मैं इस टेरिटरी को कब्जा लूंगा, जब भी मैं इस टेरिटरी को पाकिस्तान के कब्जे से छुड़ा लूंगा, पाकिस्तान के कब्जे से छुड़ा लूंगा और ये सारे लोग मेरे हो जाएंगे, तो इनको भी मैं अपनी नागरिकता दे दूंगा, इनको भी मैं भारत की नागरिकता दे दूंगा, ठीक है। तो that is known as citizenship by incorporation of territory. समझ में आया?
कि जम्मू कश्मीर हमारा तो वहाँ के लोग भी हमारे। ऐसे ही कल को अगर श्रीलंका कहे कि भाई मेरे को भारत का हिस्सा होना है, तो हम कहेंगे कि ठीक है भाई हमारा एक और स्टेट बन गया, इसका नाम है अब श्रीलंका। श्रीलंका अब भारत का स्टेट है, तो श्रीलंका के लोग भी भारत के ही लोग हो गए, ठीक है, ऐसे। चलो अब ये तो था कि आपने नागरिकता ली कैसे, अब आप छोड़ कैसे सकते हो, आप छोड़ कैसे सकते हो? तो एक होगा रिनाउंसिएशन, एक होगा रिनाउंसिएशन कि आप नागरिकता का त्याग करते हैं, दूसरा होगा टर्मिनेशन और तीसरा होगा डेप्रिवेशन। क्या है भाई? एक तो जैसे समझते इस बात में कि मैं गया यूएसए, मैं गया यूएसए और यूएसए जाके मैं वहां पे बस गया, यूएसए जाके वहां पे बस गया और धीरे धीरे करके क्या हुआ कि मैंने वहां पे वहां की नागरिकता भी ले ली। तो जैसे ही मैंने यूएसए की नागरिकता ले ली, I my citizenship of India gets terminated, कि भाई जैसे ही आपने दूसरे की नागरिकता ले ली, अब आप भारत के नागरिक नहीं हो, तो मेरी क्या होगी, नागरिकता टर्मिनेट हो गई। तीसरा, मैं खुद ही बाहर जाके कह दूं कि भाई मैं भारत का नागरिक नहीं हूँ, सीधी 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 बात है, ठीक है, वो खत्म हो गया। तीसरा कि आपने भारत की नागरिकता ली, आप भारत के नागरिक बने, आपने दिखाया है कि जी मैं बहुत अच्छा बच्चा हूँ, मैं सुबह टाइम से उठता हूँ, टाइम से खाता हूँ, नौकरी करता हूँ, टैक्स भी भरता हूँ, ठीक है, टैक्स भी भरता हूँ, किसी को गाली नहीं देता, भारत के संविधान की क्या करता हूँ, भारत के संविधान का आदर करता हूँ, भारतीय तिरंगे को सैल्यूट करता हूँ, मैं बहुत अच्छा बच्चा हूँ, मेरे को आप नागरिकता दे दो। हमने क्या किया, हमने उसको नागरिकता दे दी। थोड़े दिनों बाद पता चला कि नागरिकता जैसे ही दी, वो नक्सलाइट्स के साथ मिलके उनको आम की सप्लाई कर रहा है, या फिर वो पाकिस्तान के साथ मिलके कुछ एक्टिंग कर रहा है, या फिर वो भारत में रहकर ही अजीबोगरीब तरीके की हरकतें कर रहा है जो भारत के नागरिकों के लिए के हिसाब से ठीक नहीं है। तो क्या करें कि बच्चे ऐसा है, आप अपनी नागरिकता छोड़ो और जहां से आए थे वहां से वहां पहुंचो, जहां से आप आए थे वहां पहुंचो, ठीक है। आप अब भारत के नागरिक नहीं हो, आप अब भारत के नागरिक नहीं हो, क्योंकि आप हरकतें ऐसी कर रहे हो जो हमें बर्दाश्त नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी नागरिकता ली जा सकती है। ये कहाँ लिखा है भाई? ये लिखा है आर्टिकल नंबर 9 में कि person voluntary acquiring citizenship of foreign state not to be citizen, कि जो भारत की, जो विदेशी राज्य की नागरिकता प्राप्त कर लेगा वो भारत का नागरिक नहीं होगा। फिर उसके बाद दो बातें और लिखी हैं। एक बात ये कि भाई किसके पास पावर है कि आप भारत के नागरिक रहेंगे या नहीं रहेंगे, किसके पास पावर है? तो ये पार्लियामेंट के पास पावर है। किसके पास है पावर है भाई? ये ये पावर है पार्लियामेंट के पास। कि पार्लियामेंट चाहे तो कहे कि भाई आज से आप नागरिक नहीं हो, आज से आप नागरिक नहीं हो, based on some evidence and facts against you, ठीक है। और कौन रेगुलेट करेगा आपके नागरिकता के अधिकार को? So parliament has the power to regulate the right of citizen of India. तो भारत की नागरिकता के जो रेगुलेट करने का जो अधिकार है वो भारत की नागरिकता पर है। जैसा कि आपने देखा कि अभी अमित शाह जी ने किया ना, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया, किसने किया? पार्लियामेंट ने किया। तो पार्लियामेंट ने किया तो क्या किया? हाउ? बाय सिंपल मेजोरिटी। ये बात भी आप याद रखें कि सिंपल मेजोरिटी, और सिंपल मेजोरिटी क्या होती है कि भाई जितने भी लोग प्रेजेंट एंड वोटिंग है, जितने भी लोग प्रेजेंट एंड वोटिंग है उनका 50% प्लस हमारे पास होना चाहिए, कि 50% प्लस हमारे पास होना चाहिए। मान लो कि एक दिन 500 लोग आए थे लोकसभा में, अब 500 में से अगर 251 ने वोट किया कि नया जो कॉन्स्टिट्यूशन, जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है वो अच्छा है और सही है, तो वो पास हो गया, बस इतना, यही सिंपल मेजोरिटी से पास हो गया। बट किया किसने? पार्लियामेंट ने, राज्यों का इसमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है बच्चों। तो ये तो था, ये तो था हमारा पार्ट टू। ये क्या था हमारा? Part two of the constitution, part two of the constitution, article number five to eleven. ये बात आप याद रखें कि आपसे कोई पूछ लेगा कि सिटीजनशिप कहाँ है, तो सिटीजनशिप भाग दो में है, अनुच्छेद पांच से ग्यारह में, अनुच्छेद पांच से ग्यारह के बीच में आती है, ठीक है। ये हमारा भाग दो नागरिकता।